नमस्ते दोस्तों, चलिए आज हम bharwabhindi बनाएं। bharwabhindi में जो मसाले भरे जाते हैं, अगर एक बार वो मसाले बनाकर रख लेंगे तो आप एक से दो महीने जब भी bharwabhindi खाने का मन हो वो मसाले स्टफ़ करके आप bharwabhindi बना पाएंगे। और ये bharwabhindi खाने में इतनी टेस्टी लगती है, एक बार मेरी रेसिपी से बनाकर आप खा लेंगे तो बार-बार इसे बनाना पसंद करेंगे। तो यहाँ पर मैंने ढाई सौ ग्राम भिंडी ले ली है जिसे मैंने धो लिया। अब इसे हम एक कपड़े से अच्छे से पोंछ लेंगे जिससे कि इसमें जो पानी लगा हुआ है वो अच्छे से सूख जाए। यहाँ पर मैंने सारी भिंडियों को इस तरह से पोंछ लिया है। अब हम भिंडी के ऊपर वाला पार्ट और नीचे वाला पार्ट इस तरह से काट लेंगे और बीच से हम चीरा लगा लेंगे। हम अंगुलियों की हेल्प से इस तरह से थोड़ा सा फैला देंगे जिससे कि इसमें मसाले अच्छे से भर सके। तो इसी तरह हम सारे भिंडियों को हम इसी तरह हमें काट लेना है। ऊपर वाला डंठल और नीचे वाला इस पार्ट को काट कर ऊपर वाला लेयर में इस तरह से चीरा लगा देना है और थोड़ा सा अंगुलियों की हेल्प से इस तरह से थोड़ा सा भिंडी को इस तरह से खोल लेना है। इसी तरह मैंने सारे भिंडियों को इस तरह से काट लिया है। तो चलिए अब मसाला इसका बनाएंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक पैन लेंगे, पैन को गर्म कर लेंगे और इस पैन में हमें दो चम्मच बेसन डालेंगे। बेसन डालने से आपकी भरवा जो भिंडी है उसका टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। तो इस बेसन को हमें लो टू मीडियम फ्लेम करके इसे धीरे धीरे हमें इसे भूनना है। धीरे धीरे इसकी सिकाई होगी, इसका कच्चापन दूर होगा तो आपकी जो भिंडी है उसका टेस्ट काफ़ी बढ़ जाएगा। तो इसे भुनने में तकरीबन पाँच से सात मिनट लगे थे और वो भी हमने लो फ्लेम करके इसे भुना है। जैसे ही बेसन में खुशबू आने लगे और बेसन हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने लगे तो गैस का फ्लेम ऑफ करके हम इसे एक प्लेट में रख देंगे। अगर पैन में रहने देंगे तो और भी बेसन सिकता रहेगा। इस तरह से फैला देंगे कि बेसन जल्दी से ठंडा हो जाए। तो अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो जिसके लिए हम यहाँ पर बेसन में आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर, यहाँ पर हमने हाफ चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है, एक चौथाई चम्मच चाट मसाला पाउडर, आधा चम्मच अमचूर पाउडर, यहाँ पर दो चुटकी हमने हींग डाला है। और इसमें हम स्वादानुसार नमक या तो हाफ चम्मच आप इसमें नमक ऐड कर दें और इन सबको हमें मिक्स कर लेना है। ये मसाले एक बार ज़्यादा क्वांटिटी में बनाकर आप डब्बे में भर लेंगे तो जब भी आपको bharwabhindi खाने का मन हो बस भिंडी को काट कर उसमें भर ले। और यहाँ पर हम एक से दो चम्मच सरसों का तेल डालेंगे जिससे कि मसाले अच्छे से बंध जाए।
और bharwabhindi में टेस्ट भी अच्छा है। अगर आपको थोड़ा सा चटपटा और स्वाद चाहिए तो थोड़ा सा कोई भी अचार का मसाला हो वो इसमें ऐड कर दें, उसका तेल थोड़ा सा ऐड कर दें, जिससे कि ये भिंडी
का टेस्ट और भी चटपटा हो जाए। तो यहाँ पर इन मसाले को हम भिंडी के बीच में इस तरह से उंगलियों की हेल्प से इसे दबा दबा कर इसमें भर लेंगे। अगर ज़्यादा मस, मसाले पसंद हो तो ज़्यादा इसमें मसाले डाल लें, कम पसंद हो तो कम डालें। भिंडी के बीच में मसाले डालने के बाद भिंडी के ऊपर भी हम मसाले को इस तरह से लपेट देंगे, जिससे कि सभी तरफ भिंडी से मसाले से कोट हो जाए, जिससे कि और भी अच्छा हमारा bharwabhindi बन के तैयार हो। यहाँ पर मैंने सारे भिंडियों को इस तरह से भरकर तैयार कर लिया।
इस bharwabhindi को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर पैन का यूज किया है। अगर आपके फैला हुआ तले वाली जो कढ़ाई है उसमें बनाएंगे तो एक मिनट में बहुत सारी भिंडी आप बना के तैयार कर सकेंगे, क्योंकि एक दूसरे में चिपकेगी नहीं। इस तरह से फैलाकर आप ढेर सारी भिंडियाँ एक बार में बना के तैयार कर सकेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम करके एक तरफ से हमें दो से तीन मिनट के लिए पकाना है। जैसे ही एक तरफ से लगे कि अच्छे से आपकी भिंडी पक गई है तो उसे आप पलट कर इसे हम थोड़ी देर के लिए इसे ढककर हमें दो मिनट के लिए पकने देना, जिससे कि मसाले अंदर तक पके और भिंडी भी अच्छे से पक जाए। तो यहाँ पर दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर मैंने ढककर पकाया है। फिर से इसे हम एक बार फिर से पलटेंगे और इसे हमें लो टू मीडियम फ्लेम करके इसे पलटने के बाद फिर से हम ढककर दो मिनट के लिए पकाएंगे। इसी तरह मैंने इस भिंडी को तीन से चार बार पलटकर इसे मैंने पका लिया है। जैसे ही आपको लगे कि भिंडी अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है, अगर इसे क्रिस्पी करना चाहते हैं तो हाई फ्लेम करके एक मिनट के लिए इसे फिर से पलट लें। देख सकते हैं भिंडी अच्छे से बनके तैयार हो गई है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। हमारी bharwabhindi बनके तैयार है। तो इसे आप रोटी चावल के साथ सर्व करें, बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होती है। अगर इस भरवे भिंडी की रेसिपी आपको पसंद आई तो लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिएगा।